Hello Friends, तो आज मैं जो ब्लाउज़ बना रही हूँ वो कोट कॉलर के ऊपर है। तो इसका फुल कटिंग मैं आपको दिखाऊंगी और बहुत ही आसान तरीके से सिखाऊंगी। तो आप सभी ने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट किया था कि कोट कॉलर वाली ब्लाउज़ का फुल कटिंग दिखाइए और इस ब्लाउज़ के ऊपर मैंने लेस लगाकर एक नया लुक क्रिएट कर लिया है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो लेस को कैसे लगाना है, कैसे कटिंग करना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगी। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए ब्लाउज़ का पैटर्न मैं वन टक्स में ही रख रही हूँ, जो सबसे इजी होता है। और सबसे पहले हम पेपर के ऊपर कटिंग कर लेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर नीचे से एक सीधा लाइन बना लेंगे। यहाँ पर एक इंच नीचे से एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे। ये देखिए सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट की ही कटिंग कर रहे हैं। यहाँ पर साइड से भी एक इंच का सिलाई मार्जिन रखना है। ये देखिए यहाँ पर आप एक या डेढ़ इंच का भी सिलाई मार्जिन रख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर जितना इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है साइड से, उस वहाँ का जो पेपर है उसे हम फोल्ड कर लेंगे अंदर की तरफ। ये देखिए लाइन के बराबर फोल्ड करके रखेंगे, ठीक है, ये एक्स्ट्रा रहेगा। अब हम सामने की तरफ बाकी का मेज़रमेंट लगाएंगे। तो यहाँ पर किस तरीके से लगाएंगे, देखिए सबसे पहले हमें लेना होता है ब्लाउज़ का लेंथ। तो यहाँ पर जो मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है उसे छोड़कर जितना इंच का लेंथ आप रखना चाहते हैं उससे एक इंच मार्जिन लेकर निशान लगा लीजिए, जैसे हम नॉर्मली लगाते हैं। तो यहाँ पर मैं साढ़े चौदह इंच का ब्लाउज़ बना रही हूँ लेंथ पर, इसलिए मैंने एक इंच बढ़ाकर साढ़े पंद्रह इंच पर निशान लगाया है और सीधा एक लाइन बना लिया है। अब देखिए Collar Blouse के लिए शोल्डर हमें लेना है सात इंच या फिर साढ़े सात इंच। तो यहाँ पर मैंने सात इंच का शोल्डर और सात इंच का आर्मोल ले लिया है। यहाँ पर मैं थर्टी एट साइज़ का ब्लाउज़ बना रही हूँ। दोनों लाइन को सीधा कर लिया है जैसे नॉर्मली करना होता है, ठीक है। यहाँ पर पौना एक इंच अंदर की तरफ निशान लगाएंगे, ठीक है। Collar Blouse में हमें आर्मोल में थोड़ा सा ज़्यादा गहराई देना होता है फ्रंट साइड में। तिरछा मैंने लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पर एक इंच ऊपर से आर्मोल का गोलाई दे देना है। देखिए इसे आप हाथ से भी दे सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से गोलाई देना है। इसके बाद हमें आर्मोल की साइड पर शोल्डर डाउन करना है, वो भी करना है पौना एक इंच। तो पौना एक इंच पर हमने अंदर की तरफ गहराई दिया है आर्मोल में और पौना एक इंच हमने डाउन भी किया है शोल्डर की तरफ से। तो देखिए अभी हमें चेस्ट के लिए निशान लगाना है। तो जितना भी आपका चेस्ट होगा उसे फोर से डिवाइडेड कर लेना है, जो भी आएगा उस पर निशान लगाना है। जैसे कि यहाँ पर मेरा चेस्ट थर्टी एट इंच है तो उसका चौथा भाग होगा नाइन पॉइंट फाइव इंच। तो यहाँ पर नाइन पॉइंट फाइव इंच पर मैंने निशान लगा लिया है। सेम जितना आपका कमर होगा उसका चौथा भाग पर निशान लगाना है। मेरा यहाँ पर है थर्टी इंच, उसका चौथा भाग होगी साढ़े सात इंच। तो निशान मैंने लगाया है। अब यहाँ पर देखिए सिलाई मार्जिन लेना है दोनों तरफ एक एक इंच का, ठीक है। ये नॉर्मल सिलाई मार्जिन है। अभी हम वन टक्स ब्लाउज़ बना रहे हैं तो उसके लिए देखिए यहाँ से साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे, ठीक है। ऊपर भी एक निशान लगाना है। अब देखिए जितना भी आपका चेस्ट का चौथा भाग है उस पर उसके साथ एक इंच का मार्जिन लेना है और आपका टक्स पॉइंट के लिए निशान लगाना है। तो साढ़े नौ के साथ हमने एक इंच एक्स्ट्रा ले लिया है तो साढ़े दस इंच, तो साढ़े दस इंच हो गया इस ब्लाउज़ का टक्स पॉइंट का निशान।
अब मैं डेढ़ डेढ़ इंच दोनों तरफ निशान लगा रही हूँ, यहाँ पर इस तरीके से मिला दूंगी तो इसमें जो पफ क्रिएट होगा वो बहुत ही अच्छा आएगा। और इस लाइन को देखिए यहाँ पर नीचे मिलाना है, then side से इस तरह से मिलाना है। तो कमर की साइड से अब दो इंच का सिलाई मार्जिन और ले लेना है, क्योंकि पफ का सिलाई लगाने के बाद वहाँ का कपड़ा कम हो जाएगा। तो दो इंच एक्स्ट्रा लेकर अब हम ऊपर से इस लाइन को सीधा मिला देंगे, ठीक है। इसके बाद हम देखिए नीचे की लाइन के साथ इसको मिला देंगे। देखिए कटिंग के टाइम पर नीचे का लाइन बिल्कुल स्ट्रेट नहीं रहेगा, लेकिन जब हम टक्स पॉइंट का जो सिलाई है वो लगा लेंगे तब नीचे का लाइन जो है बिल्कुल स्ट्रेट आ जाएगी, बिल्कुल सही आ जाएगी। तो इसी तरीके से आपको कटिंग करनी चाहिए वन टक्स ब्लाउज़ के लिए। तो अभी जितना पेपर फोल्ड कर लिया था उसे ओपन कर लेंगे और यहाँ पर देखिए लाइन को छोड़कर मैंने ढाई इंच पर निशान लगा लिया है और लेंथ लिया है साढ़े पाँच इंच, चौड़ाई लिया है 2.5 इंच और लेंथ लिया है 5.5 इंच। तो इस तरह से मैंने बॉक्स बना लिया है। अब बॉक्स के अंदर वी शेप बनाना है, लेकिन हल्का सा गुलाई में बनाना है। देखिए इस तरह से फ्रेंच कर्व से बहुत ही इजी होता है। अब हमें कोट कॉलर के लिए सामने की तरफ इस तरह से लाइन को बढ़ा लेना है और इसको नीचे की लाइन के साथ मिला लेना है। ये देखिए इस तरह से। तो ये जो है सिलाई लगाने के बाद फोल्ड हो जाएगी कोट कॉलर के नीचे जो शेप होता है उसको क्रिएट करने के लिए। तो देखिए अभी फ्रंट पार्ट की मार्किंग जो है कंप्लीट हो गया है, तो अब हम इसको कटिंग कर लेंगे। तो अब फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गया है, तो बैक पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो सेम हम पेपर को सिंगल में ही लेंगे। तो यहाँ पर कॉलर वाला ड्रेस या ब्लाउज़ बनाने के लिए क्या होता है कि हमें बैक पार्ट को फ्रंट पार्ट से थोड़ा सा ज़्यादा लेना होता है। तो यहाँ पर देखिए ब्लाउज़ के तरफ क्या होता है कि अगर आप नहीं भी लेंगे ना तो उसमें आपका फिटिंग्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो यहाँ पर देखिए जो है मैं ब्लाउज़ का लेंथ साढ़े पंद्रह इंच ही रख रही हूँ, ठीक है। इस तरह से निशान लगा लेंगे, जैसे फ्रंट में लिया था बिल्कुल सेम। सात इंच का शोल्डर, सात इंच का आर्म होल, ठीक है। जितना इंच का आप शोल्डर लेंगे उतना इंच का ही आपको आर्म होल लेना है। जब भी आप कॉलर वाला ब्लाउज़ बनाने जाओ या फिर आपका बैक साइड जो है बिल्कुल ओपन नहीं रहता है, एयर होस्टेस स्टाइल में होता है, उस तरफ का जो ब्लाउज़ होता है उसमें आपका आर्म होल थोड़ा सा ज़्यादा लेना होता है, ज़्यादा डीप लेना होता है, ठीक है। तो इसीलिए तो यहाँ पर डेढ़ इंच का, डेढ़ इंच ऊपर से हम आर्म होल का गोलाई दे देंगे। सिंपल जैसे हम बैक पार्ट भी कटिंग करते हैं वैसे ही यहाँ पर भी कटिंग करना है। अभी देखिए पौना एक इंच का जो डाउन करना था वो भी हम कर लेंगे। 2.5 इंच का गले का चौड़ाई भी रखेंगे और यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग पर निशान लगाएंगे। और मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन रखा है बैक पार्ट में। तो यहाँ पर देखिए नीचे से हमें दो इंच का सिलाई मार्जिन रखना है क्योंकि बैक पार्ट में हम टक्स पॉइंट का सिलाई लगाते हैं इसलिए। तो यहाँ पर देखिए चार इंच की दूरी से टक्स पॉइंट का सिलाई हमें लगाना है। चार इंच की चौड़ाई और साढ़े पाँच इंच की लंबाई लेना है। और देखिए आधा आधा इंच की दूरी पर हम निशान लगाएंगे और ऊपर से मिलाएंगे। तो इस तरह से आप कोई भी साइज़ का, किसी भी साइज़ का ब्लाउज़ के लिए टक्स पॉइंट का जो निशान है वो इस तरीके से लगा सकते हैं बैक बैक साइड पर। तो अभी देखिए यहाँ पर बैक पार्ट की भी मार्किंग हो गया है। तो अब हम इसको पहले कटिंग कर लेंगे।
तो देखिए बैक साइड पर मैंने नेक की तरफ यानी कि ऊपर की साइड पर कोई भी कटिंग नहीं किया है। सिंपल मैंने 2.5 इंच की दूरी से एक छोटा सा कट लगा लिया है, लेकिन एक इंच की दूरी से जो कटिंग करना होता है वो मैंने यहाँ पर नहीं किया है। इसमें फिटिंग सबका बहुत अच्छा आता है, कटिंग अगर आप नहीं भी करेंगे तो भी सही रहेगा। तो देखिए पेपर की कटिंग हो गया है। हाँ, यहाँ पर हमें स्लीव्स की कटिंग कर लेना है। तो स्लीव्स की कटिंग बिल्कुल सिंपल है, आप जैसे अपना स्लीव्स बनाना चाहते हैं, अगर आप three four sleeve, full sleeve या फिर एल्बो तक स्लीव्स बनाना चाहते हैं, बस उस तरीके से स्लीव्स की कटिंग कर लीजिए। तो मैंने स्लीव्स के ऊपर एक अलग से डिज़ाइन बनाए हैं जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। तो चलिए हम कपड़े के ऊपर कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने पहले अस्तर को ले लिया है। देखिए इस साइड पर मैंने कपड़े को ओपन रखा है, यहाँ पर जो पेपर का कटिंग है वो हमें रखना है। तो देखिए फ्रंट साइड का जिस तरफ ओपन रहेगा यानी कि जिस तरफ हुक हम बनाएंगे उस तरफ को हम कपड़े की खुली वाली साइड की तरफ रखेंगे, ठीक है। देखिए इस तरह से रखेंगे। इसके बाद हम बैक पार्ट को लेंगे और इसके ऊपर रखेंगे। बैक पार्ट की देखिए बैक पार्ट को हम कपड़े की जो जॉइंट वाली साइड है उसके तरफ करके रखेंगे। जैसे हम कोई भी ब्लाउज़ का जो हुक वाली साइड है उसे हम कपड़े की खुली वाली साइड रखते हैं और बैक साइड को जॉइंट वाली साइड रखते हैं, ठीक है। बस उसी तरीके से रखेंगे और एज it is मैंने मार्किंग कर लिया है। ये देखिए चौक से निशान लगा लेना है, इसके बाद कटिंग कर लेना है। तो सबसे आसान तरीका यही रहेगा कि आप डायरेक्ट कपड़े के ऊपर कटिंग ना करके पहले पेपर के ऊपर कटिंग कर लीजिए, देन कपड़े के ऊपर कटिंग कीजिए, तो ये बहुत ही ईजी रहेगा। इसके बाद जो मेन कपड़ा है उसे लेना है और बिल्कुल सेम वैसे ही रखना है। इसके ऊपर हम अस्तर वाली पार्ट को रखेंगे, देखिए इस तरह से रखना है। और नीचे की साइड पर मैंने कपड़े को बचा कर रखा है, जिस तरफ से अगर आप कोई ब्लाउज स्लीव्स के ऊपर डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं। तो इस तरीके से आपको नीचे का जो कपड़ा है उसे बचाकर अस्तर वाली यानी कि ब्लाउज़ का दोनों पार्ट को रखना है और देन कटिंग कर लेना है। यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखिए कि जो आपका मेन कपड़ा है वो अस्तर से आधा इंच बढ़ाकर आप कटिंग करें। कटिंग करने के बाद सबसे पहले फ्रंट साइड को लेना है और फ्रंट साइड की जो मेन कपड़ा है दोनों को आमने सामने रखना है। देखिए इस तरह से कपड़े की जो रॉन्ग साइड है उस तरफ हमें अस्तर को रखना है। देखिए इस तरह से हम मिलाकर अस्तर को रखेंगे और सबसे पहले क्या करेंगे, चारों साइड पर सिलाई लगाकर हम उसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे कट करके निकाल देंगे। जो हमने आधा इंच बढ़ाया है ना मेन कपड़े को, उसे कट करके निकाल देना है। तो इसलिए मैंने ज़्यादा लिया है क्योंकि यहाँ पर जब हम सिलाई लगाएंगे ना तो बहुत ही इजी हो जाएगी। सेम वैसे ही जो बैक पार्ट है उसके रॉन्ग साइड की तरफ अस्तर को रखना है और चारों साइड पर सिलाई लगा लेना है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल लेना है। ये देखिए सिलाई लगाकर मैंने तैयार कर लिया है। देन लेना है पेपर पेस्टिंग, जिससे फोल्ड करके रखना है। ये देखिए इसके ऊपर हम फ्रंट पार्ट को रखेंगे। तो देखिए किस तरह से रखेंगे। ये देखिए जो नेक की साइड है उसे हम पेपर पेस्टिंग की जो जॉइंट वाली साइड है उस तरफ करके रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो फ्रंट का जो शेप है ना गले पर, उसके ऊपर हम निशान लगाएंगे। बिल्कुल देखिए बिल्कुल इस तरह से जो कपड़ा है उसके बिल्कुल पास से बिल्कुल नीचे तक हम निशान लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो पेपर पेस्टिंग है उसे मैंने फोल्ड करके लिया है। ये, ये इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, फोल्ड करके रखना है ताकि पेपर पेस्टिंग से दोनों पार्ट निकल कर आए। तो देखिए इस तरह से निशान जो है आ गया है। अब ऊपर से एक स्ट्रेट लाइन बनाना है। देखिए यहाँ पर आप स्केल से नहीं बना सकते हैं, जो मैंने गलती से बनाने जा रही थी, और इसको हम हाथ से इस तरह से हल्का सा गुलाई में बनाना है। ये देखिए, तो अब इसको कटिंग कर लेना है। देन थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है जिसके ऊपर पेस्टिंग को रखना है और कपड़े की रॉन्ग साइड की तरफ रखना है और दोनों पार्ट को आमने सामने ऐसे रखना है। अभी आयरन से प्रेस लगाकर मैंने चिपका लिया है। यहाँ पर क्या करना है कि पेस्टिंग के बाहर आधा इंच का कपड़ा रखना है, पेस्टिंग के बाहर एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है और बाकी कपड़े को कट करके निकाल लेना है। तो देखिए ये दोनों पार्ट इस तरह से आएगी। ये देखिए, तो अब यहाँ पर ये जो पेस्टिंग की जो बाहर की साइड है, पीछे की साइड है, वहाँ के कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करके पेस्टिंग के ऊपर ही रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैं आपको सिलाई लगाकर दिखा देती हूँ। तो देखिए जो नेक की साइड है उस तरफ नहीं, जो दूसरी साइड है उस तरफ के कपड़े को फोल्ड करके सिलाई लगा लेना है। देन दोनों पार्ट को फ्रंट के ऊपर इस तरह से मिलाकर रखना है और अब हम ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल पेस्टिंग के पास से सिलाई लगाना है, तो इसीलिए पेस्टिंग के बाद मैंने आधा इंच का एक्स्ट्रा कपड़े रखने को कहा है ताकि पेस्टिंग के ऊपर सिलाई लगाना ना पड़े। तो देखिए अब हम इस तरह से जस्ट सिलाई लगा लेंगे। तो इस बार आप थोड़ा सा पिन लगा लीजिए, सिलाई लगाने के टाइम पर एक एक पिन को खोल लीजिए और सिलाई लगाइए, तो इसमें बहुत ही ईजी होगा। देन नेक के ऊपर छोटे छोटे से कट लगाना है और इसके बाद पेस्टिंग को फोल्ड करके पीछे की तरफ कर लेना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हाथ से प्रेस लगाना है और यहाँ पर ऊपर से एक बार आयरन से प्रेस लगाएंगे तो ये जगह बिल्कुल अच्छे से बैठ जाएगी, अच्छे से रेडी हो जाएगा। तो सेम इसी तरह से दोनों पार्ट को तैयार कर लेना है यहाँ पर। तो इसके साथ देखिए ऊपर का नेक भी तैयार हो जाएगी और नीचे भी तैयार हो जाएगी और पेस्टिंग रहेगा तो इसमें फिनिशिंग भी अच्छा रहेगा। जितना भी पेस्टिंग एक्स्ट्रा होगा उसे कट कर लेना है और ये देखिए दोनों पार्ट बिल्कुल रेडी हो गया है। तो देखिए यहाँ पर जो कपड़ा है उसे अगर हम इस तरह फोल्ड करेंगे तो यहाँ पर कोट कॉलर के नीचे का जो शेप है वो आ जाएगी। तो अब पहले हमें उसे फोल्ड करने से पहले ही यहाँ पर हमें शोल्डर जॉइन कर लेना है। तो सबसे पहले क्या करना है, बैक पार्ट को पहले रखना है, देन उसके ऊपर फ्रंट पार्ट को रखना है और दोनों का सीधा साइड मिलना चाहिए, इस तरह से आपको रखना है। तो देखिए दोनों पार्ट की जो आर्महोल की साइड है उनसे बिल्कुल मिलाकर रखना है इस तरह से और इसके ऊपर से सिलाई लगाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो बैक पार्ट है उस पर मैंने नेक की कोई कटिंग नहीं किया है, वो बिल्कुल स्ट्रेट है। कॉलर को लगाने के बाद वहाँ पर फिनिशिंग भी आ जाएगी और पहनने के बाद भी फिनिशिंग आ जाता है।
तो देखिए शोल्डर जॉइन करने के बाद अब हम फ्रंट और बैक पार्ट पर टक्स पॉइंट के लिए फिर से एक बार निशान लगा लेंगे। जैसे मैंने कटिंग के टाइम पर आपको दिखाई थी, साइड से हम साढ़े तीन इंच चौड़ाई ले लेंगे यहाँ पर और ऊपर से साढ़े दस इंच का टक्स पॉइंट का मार्किंग यहाँ पर देखिए बिल्कुल ऊपर से लगाना है। जितना भी आपका चेस्ट साइज़ होगा उसका चौथा भाग और जितना चौथा भाग आएगा उसके साथ एक इंच का सिलाई मार्जिन ले लेना है और यहाँ पर टक्स पॉइंट के लिए निशान लगाना है। तो दोनों साइड पर हम ऐसे ही लगा लेंगे और लाइन के दोनों तरफ डेढ़ डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे जिसमें आपका पफ अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर देखिए अगर आपको पफ कम चाहिए तो आप डेढ़ के जगह एक इंच पर निशान लगाइए। बैक पार्ट की जो सेंटर है, सेंटर की दोनों तरफ चार चार इंच पर निशान लगाना है। चार इंच का चौड़ाई और साढ़े पाँच इंच का लंबाई लेना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए कॉलर वाली ब्लाउज़ पर आप इस तरह से बैक पार्ट में टक्स पॉइंट के लिए निशान लगा सकते हैं और आधा आधा इंच पर दोनों तरफ निशान लगाना है और इस तरह से लाइन बना लेना है। तो अब देखिए दोनों तरफ हम टक्स पॉइंट की सिलाई जो है वो लगा लेंगे। उससे पहले कॉलर की कटिंग कर लेंगे। सबसे पहले फ्रंट साइड को पकड़कर इस तरह से रखेंगे और देखिए फ्रंट साइड की तरफ से दो इंच ऊपर निशान लगाएंगे। यहाँ पर निशान को दोनों तरफ ही ड्रॉ करना है इस तरह से। इसके बाद यहाँ पर इंची टेप को इस तरह से बैक साइड के ऊपर से रखेंगे और इस तरह से देखेंगे जहाँ पर निशान लगाएंगे वहाँ तक कितना इंच आ रहा है। तो मेरा आ रहा है नाइन इंच, नौ इंच। तो यहाँ पर अब हम पेपर पेस्टिंग को फोल्ड करके इस तरह से लेंगे। तो देखिए कॉलर का लेंथ जैसे आया था नाइन इंच, लेकिन उससे दो तीन इंच ज़्यादा लेकर हमें पेस्टिंग को फोल्ड करना है। तो अब देखिए कॉलर का जो चौड़ाई है वो हमें लेना है। यहाँ पर मैं साढ़े तीन इंच कॉलर की चौड़ाई रख रही हूँ, आप चाहे तो तीन इंच भी रख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैंने ऊपर की तरफ निशान लगाकर लाइन बना लिया है। अब यहाँ पर ऊपर से भी एक इंच निशान लगाना है और नीचे से भी ऊपर एक इंच निशान लगाना है, ठीक है। अब यहाँ पर स्केल से लाइन को जस्ट मिलाना है, ऊपर की लाइन के साथ मिलाना है और उसके बाद नीचे की लाइन के साथ हमें इसको मिलाना है। देन नीचे की लाइन को इंची टेप से मेज़र करना है, जितना आपका कॉलर का लेंथ आएगा उस पर निशान लगाना है। तो जहाँ पर मेरा नाइन इंच आ रहा है वहाँ पर मैंने निशान लगाया और इस निशान को थोड़ा सा तिरछा करके ऊपर से मिला लेना है, ठीक है। तो इस तरह से हमने कॉलर की मार्किंग कर लिया है। बहुत ही इजी तरीके से मैंने दिखाया है आपको। अब देखिए हमें इसको कटिंग कर लेना है। देखिए यहाँ पर ये कॉलर कटिंग हो गया है। तो इसी तरीके से कटिंग करके आप शर्ट कॉलर भी ऐसे ही बना सकते हैं। ये देखिए कॉलर का शेप देखिए बिल्कुल शर्ट कॉलर में ही आ जाएगी। तो जस्ट हम इसको ऐसे ही कटिंग करेंगे कोट कॉलर में भी। और अब देखिए यहाँ पर हमें फिर से मेन कपड़ा लेना है जिसके ऊपर हम पेस्टिंग को इस तरह से रखेंगे, यानी कि कॉलर को रखेंगे और आयरन से प्रेस लगा लेंगे। ध्यान रखिए कि आपका पेस्टिंग के बाहर एक्स्ट्रा कपड़ा भी होना चाहिए। देन कॉलर की जो नीचे की साइड है वहाँ के कपड़े को पेस्टिंग के ऊपर फोल्ड करके सिलाई लगाना है। देन थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा और लेना है सेम साइज़ में और इसके ऊपर हम कॉलर को रखेंगे। देखिए सीधे साइड को मिलाकर बस इस तरह से रखेंगे। इसके बाद देखिए जिस तरफ हम फोल्ड कर लेंगे उस तरफ को छोड़कर बाकी चारों साइड पर फिर से सिलाई लगाएंगे।
ये देखिए, पहला जो सिलाई है वो हम इस तरह से लगा लेंगे। इसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था उसे लेंगे और इसके ऊपर कॉलर को बिल्कुल मिलाकर इस तरह से रखेंगे। अब यहाँ पर जिस साइड को हमने फोल्ड कर लिया है उस साइड को छोड़कर बाकी चारों साइड पर सिलाई लगा लेना है। Then collar को फोल्ड करके सीधा कर लेना है, ऊपर से आयरन से प्रेस भी लगा लेना है। Then ऊपर से फिर से एक बार सिलाई लगाना है, लेकिन ध्यान रहे कि नीचे की साइड खुला हुआ रखना चाहिए। ये देखिए, तो इसके बाद कॉलर बिल्कुल तैयार है। तो ब्लाउज़ का जो टक्स पॉइंट का मार्किंग मैंने किया था बिल्कुल उसके ऊपर से सिलाई लगा लेना है। तो इसके बाद फ्रंट साइड देखिए बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ पर हम कॉलर को लगा लेंगे। तो उसके लिए देखिए बैक साइड का जो सेंटर है यानी कि जो मिडिल है वहाँ पर चौक से एक निशान लगाना है। Then collar की जो मिडिल है उसे भी निशान लगा लीजिए और बैक पार्ट और कॉलर दोनों का मिडिल को मिलाइए यानी कि सेंटर को मिलाकर कॉलर को लगा लेना है। डिटेल्स में मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाकर रखी है, अगर आपको देखना है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर उस वीडियो का लिंक मिल जाएगी। ये देखिए मैंने कॉलर को लगा लिया है और एक साइड पर आपको पट्टी लगानी होगी जिस तरफ आप आई बनाएंगे और दूसरी तरफ आप हुक बनाएंगे। तो कैसे लगाना है उसके लिए मैंने वीडियो बनाकर रखी है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर वीडियो का लिंक मिल जाएगी। बाकी नीचे की तरफ जहाँ पर फोल्ड करना है वहाँ पर आप फोल्ड करके एक बार आयरन से प्रेस लगा लीजिए। तो इस तरह से दोनों पार्ट को मिलाकर रखना है। तो जो भी पार्ट छोटा बड़ा होगा आपको मिलाकर रखने के बाद उसे कट कर लेना है। दोनों पार्ट को कट करने के बाद यहाँ पर मैं लेस का यूज़ कर रही हूँ। सबसे पहले जो हुक और आई की साइड है वहाँ पर सीधा सीधा लेस को लगाकर कट कर लेना है। Then बाकी कॉलर के ऊपर लगाना है। तो जब आप कॉलर के ऊपर लगाएंगे ना तब आपको अच्छे से ध्यान देकर लगाना है। ब्लाउज़ को उल्टा रखना है और कॉलर के ऊपर लेस को लगाना है ताकि कॉलर को जब हम फोल्ड करेंगे तो लेस ऊपर से दिखाई देगी। तो इस तरह से आपको लेस को लगाना है। तो देखिए लेस लगाने के बाद दोनों पार्ट बस इस तरह से आएगी, ये देखिए। और यहाँ पर आप हुक बना लीजिए, आई बना लीजिए और लेस लगाने के बाद नीचे की तरफ आप कमर पट्टी लगाइए और उसके बाद जो भी स्लीव्स आप बनाए हैं उस स्लीव्स को लगा लीजिए, then fittings कर लीजिए। बस आपका ये ब्लाउज़ बिल्कुल रेडी हो जाएगी। आप चाहे तो लेस के बिना भी कोट कॉलर को रख सकते हैं, जो भी बहुत ही अच्छा लगता है, लेकिन लेस लगाने से कोट कॉलर का जो शेप है ना वो और भी अच्छे से दिखाई देता है। देखिए मैंने ब्लाउज़ को बिल्कुल रेडी कर लिया है। जो स्लीव्स का डिज़ाइन है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। ये देखिए फ्रंट साइड से ओपन रहेगा और इजीली आप इसे पहन सकते हैं। देखिए मैंने बैक साइड को फ्रंट से ज़्यादा नहीं लिया है, फिर भी इसको पहनने के बाद इसका जो फिनिशिंग है वो कितना अच्छा अच्छे से आ रहा है। ये देखिए बैक साइड से भी इसका फिनिशिंग कितना अच्छा आया है। तो आज का ये ब्लाउज़ का डिज़ाइन आप सभी को कैसा लगा है वो आप मुझे कमेंट पर ज़रूर बताइए। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन करके रखिए। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में।